दोस्तों, आप घर बैठे अपने आधार कार्ड का अगर आप Photo Change करना चाहते हो या फिर Mobile Number Link करना चाहते हो या फिर मोबाइल नंबर चेंज करना चाहते हो, तो ये सारा कुछ आप घर बैठे अपने फोन की मदद से कर सकते हो। आपको ना कोई अपॉइंटमेंट बुक करना है, ना आपको Aadhar Centre जाना है। बस आज मैं आपको जो जो तरीका बता रहा हूं बस उस तरीके को आप फॉलो करो। बिल्कुल फ्री में घर बैठे आप अपना सारा कुछ आधार कार्ड चेंज कर सकते हो। चाहे प्रोफाइल फोटो जो फोटो होता है वो चेंज करना चाहो या फिर अगर आप मोबाइल नंबर चेंज करना चाहो, लिंक करना चाहो, सारा कुछ फ्री में होगा घर बैठे। तो चलिए सीखते हैं कि कैसे ये सब कुछ जो करना है। video को लास्ट तक देखना बिना स्किप किए हुए, और इससे रिलेटेड कोई और भी क्वेश्चन रह जाता है माइंड में तो Instagram पर डीएम करना, इंस्टा आईडी यहाँ पर आप लोग को देखने के लिए मिल रहा होगा। बाकी इस video को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना।
दोस्तों, आधार कार्ड में अपना Photo Change करने के लिए या फिर Mobile Number Link करने के लिए आपको सबसे पहले गूगल खोल लेना है और यहाँ पर लिखना है UDAI, इसे सर्च कर लेंगे। सर्च करने के बाद ऑफिशियल UDAI का वेबसाइट आ जाएगा। सिंपल आपको इसे ओपन कर लेना है और यहाँ पर आपको अपना लैंग्वेज सेलेक्ट कर लेना है। लैंग्वेज सेलेक्ट करने के बाद आधार का ऑफिशियल पोर्टल यहाँ पर खुल जाएगा। अब यहाँ पर थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करोगे तो यहाँ पर गेट आधार का ऑप्शन मिल जाएगा, जिसके नीचे आपको एक ऑप्शन और मिलता है बुक ऑन अपॉइंटमेंट। अब आप में से कुछ लोग सोचोगे कि मैं आपको अपॉइंटमेंट बुक करने के लिए बताऊंगा, आधार सर्विस जाने के लिए बताऊंगा, तो ऐसा नहीं, सारा कुछ घर बैठे होने वाला है और ये बिल्कुल नया सर्विस है। आपका Photo Change करना है, Mobile Number Link करना है, सब कुछ घर बैठे होगा। तो यहाँ पर बुक ऑन अपॉइंटमेंट पर आपको क्लिक कर लेना है। अब यहाँ पर अपना जो सिटी है उसका नाम यहाँ पर आपको सेलेक्ट कर लेना होगा, ठीक है। अगर यहाँ पर आपका सिटी का कोई नेम नहीं है तो आपके स्टेट में कोई बड़ा सिटी होगा, उसका भी नाम यहाँ पर अगर आता है तो उससे भी आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर कर लेना। अब उसके बाद यहाँ पर प्रोसीड पर क्लिक कर देंगे अपॉइंटमेंट पर, ठीक है। अब इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको देख सकते हैं कि यहाँ पर मिल रहा है मोबाइल नंबर, अगर आपको लिंक करना है या फिर चेंज करना है वो मिल जाता है। फोटो अगर चेंज करना है तो वो यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाता है। तो सारा कुछ घर बैठे होने वाला है। यहाँ पर आपको मिलता है आधार स्पेशल सर्विस, तो ये एक बिल्कुल नया सर्विस आया है जिस पर आपको इसी पर क्लिक कर देना है, ठीक है। ये नया सर्विस है बिल्कुल। अब यहाँ पर आपको अपना कोड डालना है, जो पिन कोड होता है उसे डालकर देखना है कि ये जो सर्विस कैंप है वो आपके एरिया में आया है या फिर नहीं। तो यहाँ पर पिन कोड डालेंगे और सबसे पहले चेक अवेलेबिलिटी पर हम यहाँ पर क्लिक कर देंगे। अब अगर ऐसा लिखा हुआ आता है सर्विस अवेलेबल फॉर, यहाँ पर आ रहा है इंटर पिन कोड, ठीक है। तो अगर ऐसा लिखा हुआ आ रहा है तो समझ लो कि आपके एरिया में ये कैंप आ चुका है। तो बस आपको क्या करना है, आधार कैंप पर टिक करना है। टिक करने के बाद यहाँ पर अब आपको अपना मोबाइल नंबर डालना होगा, ठीक है। मोबाइल नंबर डालना है, ये कैप्चा कोड यहाँ पर डाल देना है। उसके बाद जनरेट ओटीपी पर आपको क्लिक कर देना है।
अब जैसे इस पर क्लिक करोगे दोस्तों यहाँ पर मोबाइल नंबर आ जाएगा और जो ओटीपी आपके पास आया है वो ओटीपी डालकर और वेरीफाई ओटीपी पर आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। अब यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, मेन चीज यहाँ पर है। अब जैसे कि ये है क्या, वो चीज समझने की जरूरत है दोस्तों, ठीक है। ये है आधार कैंप डिटेल। आधार की ओर से, आधार कार्ड की ओर से आ, कुछ एजेंट आपके घर आएंगे जो कि अगर आपको Photo Change करवाना हो, Mobile Number Link करवाना हो, वो सारा कुछ वो आकर आपके घर पर करेंगे, ठीक है। तो वो एजेंट आते हैं, एजेंट जो होते हैं यूडी आधार कार्ड के, तो वो आएंगे। अब यहाँ पर आपको क्या क्या फिल करना है ये आप देख सकते हो। यहाँ पर एक रिक्वेस्ट राइट है, ओके। तो यहाँ पर आपको ये सेलेक्ट कर लेना है कि आप उन एजेंट को कहाँ पर बुलाना चाहते हो, पब्लिक प्लेस में, प्राइवेट में बुलाना चाहते हो, एजुकेशन इंस्टीट्यूशन पे बुलाना चाहते हो, वो यहाँ पर आप सेलेक्ट कर लेना। जैसे कि मैं प्राइवेट जगह पर बुलाना चाहता हूँ, ठीक है। अब उसके बाद यहाँ पर अपना बिल्डिंग नंबर, आप यहाँ पर बिल्डिंग नेम, आपका जो बिल्डिंग का नाम है वो यहाँ पर आप डाल देना, ठीक है। बिल्डिंग नाम डालने के बाद यहाँ पर अब आपको पिन कोड डाल देना है जो कि ऑटोमेटिक ले लेगा। विलेज, टाउन, सिटी यहाँ पर आपको अपना डाल देना है। उसके बाद पोस्ट ऑफिस आपका कहाँ है वो डाल देना है। अब जैसे पोस्ट ऑफिस डालोगे तो डिस्ट्रिक्ट और जो आपका स्टेट है वो ऑटोमेटिक ले लेगा, ठीक है। अब यहाँ पर बिल्डिंग नंबर है तो बिल्डिंग नंबर आपको डाल देना है, जो घर का नंबर होता है वो यहाँ पर आपको डाल देना है, ठीक है। अब उसके बाद यहाँ पर है एरिया लोकेलिटी, यहाँ पर आपको एरिया डाल देना है, लोकेलिटी जो सेक्टर है वो आपको यहाँ पर डाल देना है, ठीक है। लैंडमार्क में आपके आसपास कोई ऐसा लैंडमार्क हो जो कि मतलब कि ज्यादा मशहूर हो, वो चीज डालना चाहो तो वो डाल सकते हो। बाकी यहाँ पर आपको स्टेट रोड लाइन ये सब डालना चाहो तो यहाँ पर सारा कुछ फिल कर देना, ठीक है, इस सेक्शन में। अब उसके बाद यहाँ पर जैसे आप फिल कर दोगे सब कुछ, अब यहाँ पर अब आते हैं नीचे, ध्यान दीजिएगा कैसे कैसे करना है, नहीं तो अगर थोड़ा सा भी गड़बड़ाओगे ना तो बहुत बड़ा दिक्कत हो जाएगा, इस वजह से मैं कह रहा हूं। अब यहाँ पर ध्यान दीजिए, पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट डिटेल, ठीक है, यहाँ पर आपको अपना कॉन्टैक्ट डिटेल डालना है, यहाँ पर अपना नाम डाल देना होगा, ठीक है, आप जो बुला रहे हो उनका नाम डाल देना है, मोबाइल नंबर ऑटोमेटिक यहाँ पर ले लेगा। उसके बाद यहाँ पर आपको एक अपना गवर्नमेंट आईडी प्रूफ डालना होगा, तो यहाँ पर आप जो भी आपका आईडी है, गवर्नमेंट आईडी है, वो यहाँ पर डाल देना। जैसे कि यहाँ पर मैं पैन कार्ड डाल देता हूँ, ठीक है, ये प्रूफ के लिए है, ये जब आते हैं ना तो वो मांगते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ईमेल आईडी अपना डालना चाहो तो ईमेल आईडी डाल देना। अब उसके बाद यहाँ पर है ट्रांजेक्शन डिटेल्स, ठीक है, ये मेन चीज है, अगर आप इसे नहीं समझोगे तो यहाँ पर बहुत दिक्कत हो जाएगा। देखिए, जब आप आधार कार्ड में कुछ भी चेंज करवाना चाहते हो तो यहाँ पर मिनिमम दस लोग होना चाहिए, ठीक है, जिनके आधार में कुछ चेंज करवाना हो, जिनका आधार बनवाना हो या फिर आधार में Photo Change करवाना हो, कुछ भी करवाना हो, तो आप जैसे दस लोग को आपको जुगाड़ कर लेना है, मतलब कि रख लेना है। नहीं तो अगर एक लोग दो लोग रहेंगे तो आपके घर में कोई एजेंट नहीं आएगा, एक दो लोग के लिए नहीं आते हैं, कम से कम आपके पास दस लोग होना चाहिए, दस लोग से ज्यादा, दस लोग से कम नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो ऐसे में आपको जिसको जिसको करवाना होगा सबको आप देख लेना, और दस लोग जब हो जाएंगे तो यहाँ पर आपको सारा कुछ उनका फिल कर लेना है, ठीक है। यहाँ पर जैसे कि है न्यू इन्वायरमेंट यहाँ पर है, तो यहाँ पर आपको डाल देना है कि कितने लोग हैं, ठीक है। तो जैसे कि अभी मेरे पास एक कोई नहीं है तो मैं, मैं यहाँ पर जीरो कर दूंगा, ठीक है। अब उसके बाद डेमोग्राफिक अपडेट, डेमोग्राफिक अपडेट में क्या क्या आता है देखिए यहाँ पर है, तो what is that पर हम क्लिक करेंगे और इसमें देखिए क्या क्या आता है। डेमोग्राफी अपडेट में आप name, gender, mobile number, email address, date of birth, ये सब कुछ जब वो चेंज करवा सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर आप ये सारा कुछ जब वो चेंज करवाना चाहो तो वो इसमें जो है वो डाल देना है। और इसकी जो फी है देखिए ये सब चेंज करने का जो फी है वो पचास रुपया पर पर्सन, पचास रुपया लगेगा। अगर एक का चेंज करवाना है तो उसमें पचास रुपया लगेगा, ठीक है। तो इसमें मान लीजिए कि मेरे आ, मैंने जुगाड़ कर लिया है कुछ लोगों को, तो यहाँ पर आठ लोग हैं जिनका आ, नाम, आ, नाम, मोबाइल नंबर और डेट ऑफ बर्थ चेंज करवाना है, तो यहाँ पर हम आठ लोग यहाँ पर डाल देंगे, ठीक है। ये आठ लोग डाल दिए और उसके बाद यहाँ पर है देखिए इसका जो है आठ लोगों का चार सौ रुपया लगा ना, पचास रुपए का हिसाब से आठ लोगों का चार सौ रुपया। देखिए अब यहाँ पर जो अगला है वो है बायोमेट्रिक अपडेट। अब बायोमेट्रिक अपडेट में क्या आता है, what is this पर हम क्लिक करेंगे और इसमें देखिए क्या क्या आता है। देखिए फिंगरप्रिंट, फोटो, ये सब जो है वो चेंज करवा सकते हो। देखिए फोटो वगैरह, फिंगरप्रिंट वगैरह ये सब चेंज करवा सकते हो। और इसका जो फी है वो सौ रुपया है, पर पर्सन सौ रुपया लगेगा। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, इसमें दो, दो लोग हैं तो कुल मिलाकर कितना हो गया, आठ दो दस। देखिए यहाँ पर दो हमने कर दिया और कुल यहाँ पर टोटल अमाउंट जो हो गया यहाँ पर छह सौ रुपया हो गया। इसका आठ आठ लोग का हो गया यहाँ पर चार सौ और दो लोगों का हो गया सौ सौ रुपया, तो छह सौ रुपया हो गया। उसके बाद यहाँ पर ये सब कुछ जो, जो वो डाल देना है, बायोमेट्रिक कितने है, डेमोग्राफी, बायोमेट्रिक अपडेट, ये यहाँ पर आपको डाल देना है, ठीक है। तो अब यहाँ पर डालना नहीं चाहो तो नहीं डाल सकते हो। तो यहाँ पर देखिए सब कुछ हो गया। अब सिंपल यहाँ से नेक्स्ट पर हम क्लिक कर देंगे। ये चीज आपको ध्यान रखना है कि अगर दस लोग से ज्यादा है तभी आप जो है वो आपके घर पर एजेंट आएगा, एक दो लोगों के लिए नहीं आते हैं। अब यहाँ पर आपको अपना जो है वो डेट सेलेक्ट कर लेना है कि आप किस दिन जो है वो फ्री रहोगे, किस दिन आप बुलाना चाहोगे एजेंट को, जो कि आपका आकर सब कुछ जो है वो चेंज करे। तो यहाँ पर मैंने डेट सेलेक्ट कर लिया है। अब उसके बाद यहाँ पर हम क्या करेंगे, ठीक है, यहाँ पर नेक्स्ट पर हम क्लिक कर देंगे। अब जैसे यहाँ पर हम नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए सारा कुछ डिटेल यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि यहाँ पर क्या क्या है, डेमोग्राफिक में इतना है और बायोमेट्रिक में काउंट में यहाँ पर दो लोग हैं और कुल अमाउंट जो है यहाँ पर छह सौ रुपया हुआ है। देखिए सब कुछ है, ना, नाम आ गया, मोबाइल नंबर आ गया और अपॉइंटमेंट डेट कब का है वो मैंने यहाँ पर देखिए डाला था, वो कुछ आ गया। और मैंने गवर्नमेंट आईडी में क्या दिया है, पैन कार्ड, ये सब कुछ यहाँ पर आ गया है, ठीक है। अब ये, ये इस चीज में ना भूलना, पैन कार्ड जो दिया है ये मांगेगा। उसके बाद प्रोसीड पर आपको क्लिक कर देना है। ये कुछ इस तरह का पॉपअप आएगा, सिंपल यहाँ से आपको ओके कर देना है। ओके करने के बाद यहाँ पर प्लीज मेक पेमेंट, आपको पेमेंट यहाँ पर करना होगा, ठीक है। यहाँ पर इस पर आपको ओके कर देना है, इसे भी आपको कंफर्म कर देना है ओके पर क्लिक कर कर। अब उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हो छह सौ रुपया है जो कि आपको इस यहाँ से ऑनलाइन पेमेंट करना है, ठीक है। ऑनलाइन पेमेंट आपको क्या करना है कि जितने लोग भी हैं वहां पर आपके दस लोग अगर हैं तो उनसे आपको पहले पैसा वगैरह अपना ले लेना है। पैसा लेने के बाद आपको जो है वो ऑनलाइन पेमेंट करना है। तो ऑनलाइन जब पेमेंट कर दोगे तो जब वो एजेंट जब आपके घर पर आएंगे तो आपसे पैसा नहीं लेंगे, आपने यहाँ पर जो ऑनलाइन पेमेंट कर दिया। तो ऑनलाइन पेमेंट का भी बहुत सारा ऑप्शन है, अगर आप credit card, debit card, net banking, UPI से करना चाहो, जिससे भी करना चाहो, यहाँ से आप जो है वो डायरेक्टली कर सकते हो। तो जैसे कि मैं यूपीआई से करने वाला हूँ तो यहाँ पर मेक पेमेंट पर हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखिए छह सौ रुपया आ गया। अब यहाँ पर देखिए यूपीआई है तो यूपीआई कर सकते हो। अगर आप देखिए ये सब कुछ आ गया, Q R directly Q Q R code से आप जो वो यहाँ पर पेमेंट वगैरह अपना कर सकते हो। तो जब आप पेमेंट कर दोगे तो जितने लोग भी हैं उनका सब कुछ घर पर जो है वो हो जाएगा। अब, अब आपको Aadhar Centre जाने की जरूरत नहीं है। अब Aadhar Centre को आपको अपने घर पर बुला लेना है और बुलाने के बाद जो भी चेंज करवाना हो, फोटो, मोबाइल नंबर जो भी करवाना हो, वो आप अपने घर पर ही करवा सकते हो। लेकिन इसमें एक थोड़ा सा दिक्कत ये है कि आपके पास दस लोग होना चाहिए, दस लोग से ज्यादा होना चाहिए, तब जो है वो Aadhar Centre पर घर पे बुला सकते हो, ठीक है। बाकी इतना ही था video में, ये सब कुछ जो है वो आप कर सकते हो।
दोस्तों अगर आपके लिए ये video हेल्पफुल रहा होगा तो प्लीज इस video को लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन दबाकर ऑल पे सेट कर लीजिएगा और comment सेक्शन में आप मुझे जरूर बताना कि आप इस video को कहां से देख रहे हो। मिलते हैं किसी नए video के साथ, तब तक के लिए जय हिंद एंड टेक केयर।